Welcome to RAJAN ITI YouTube channel. इस वीडियो में हम लोग जानेंगे अनुदेशक भर्ती के बारे में। यूपी की यूपी में जो आईटीआई में इंस्ट्रक्टर की भर्ती आई है उसके बारे में इस वीडियो में इसका नोटिफिकेशन जो है इसका डिटेल इस वीडियो में जानेंगे। ठीक है, कितने पोस्ट हैं, कौन से ट्रेड का कितने सीटें हैं, इस वीडियो में ये जानेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑनलाइन आवेदन का जो डेट इन्होंने दिया है 18 जनवरी 2022 और अंतिम तिथि जो है ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने का वो 8 फरवरी 2022 है। आवेदन में संशोधन की अंतिम तिथि 15 फरवरी 2022 है। ठीक है, अब यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, जो मेन मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसमें ये जानेंगे। आप यहाँ से मेन रूप से इसमें ये जानेंगे, अगर टोटल सीट की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कुल रिक्तियाँ 2504 हैं। ठीक है, अब यहाँ पे आप यहाँ पे एक चीज़ देखेंगे, ये जो लागू किया गया है, ठीक है, पेट। अगर आप सब कहेंगे कि सर पेट क्या है, इसके बारे में वीडियो बना दीजिए, तो आप कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, हम वीडियो बना देंगे। और आपको ये भी बताना है, हम लोग चाह रहे हैं कि इस बार जो है पेट जो लागू किया गया है इसको हटा दिया जाए, जिससे कि जो भी सी I T S किए हुए हैं वो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, क्योंकि इसमें सी I T S भी कंपलसरी रखा गया है, ध्यान रखिएगा। इसमें दो चीज़ कंपलसरी है, सी I T S compulsory रहेगा और पेट जो है ये भी कंपलसरी रहेगा। तो हम क्या चाह रहे हैं, हम लोग चाह रहे हैं कि इस बार जो है पेट को हटा लिया जाता और सी I T S को रखा जाता। ठीक है, आपका क्या विचार है कमेंट में आप अपना विचार देंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, बताया गया है कि अनुदेशक मुख्य परीक्षा केवल वही अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं जो जिन्होंने प्रारंभिक अर्हता परीक्षा पेट का एग्जाम दिया है। ठीक है, प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट की अगर बात की जाए तो आपको पता होगा कि यूपी में जो है ये टेस्ट लिया गया था 2021 में। तो बताया ये जा रहा है कि जो उसमें शामिल लिए हैं, शामिल एग्जाम में हुए हैं, ठीक है, और जिनके पास वैधता संख्यात्मक स्कोर है, ठीक है, वो क्या कर सकते हैं, वही इसको आवेदन इसमें कर सकते हैं। ठीक है, तो इस पे पेट हटाने को लेकर के आज जो है 7 जनवरी और 8 जनवरी को ट्वीट किया जाएगा। ये ट्वीट करना है कि अनुदेशक की भर्तियां से पेट को हटा दिया जाए। ठीक है, चलिए और आगे हम डिटेल बढ़ेंगे कि क्या करना है। अब जब आप यहाँ आते हैं तो आप देखेंगे कि आगे जो मेन है ऑनलाइन आवेदन के लिए आवश्यक सूचना है ये दिए हुए हैं। अगर आप लोग बढ़ेंगे तो अब आप देख सकते हैं कहाँ से भरा जाएगा, तो आवेदन की प्रक्रिया यहाँ से जो है भरा जाएगा। ठीक है, उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे इन्होंने लिखा है कि अभ्यर्थी को प्रारंभिक अर्थ परीक्षा पेट के रजिस्ट्रेशन नंबर के प्रमाणीकरण हेतु दो विकल्प उपलब्ध कराए जाते हैं। मतलब जो पेट का एग्जाम दिया है उसी के लिए मेन रूप से आप ये देख सकते हैं व्यक्तिगत विवरण के साथ वो अपना भरेंगे, जो उसका विवरण है डिटेल भरेंगे, ठीक है। उसके बाद बताया गया है डिटेल भरना है, सबसे पहले तो ये रजिस्ट्रेशन नंबर दे करके लॉगिन करेंगे। अब अभी भी बहुत सारे, अभी अगर पेट की बात की जाए तो हमको लगता है कि 10 से 20 परसेंट होंगे जिन्होंने पेट दिया, ठीक है, जिन्होंने दिया है, तो कितना के बारे, कितने के तो पेट के बारे में पता भी नहीं है, ठीक है। तो ये है कि इस बार पेट को हटा लिया जाता, ठीक है। देखिए आगे क्या होती है पता नहीं। अब यहाँ पे आप जब जाएंगे तो आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशन आवेदन की क्या क्या है, ये चीज़ें यहाँ दी हुई है। मेन जो इम्पोर्टेंट है यहाँ पे हम आते हैं। यहाँ पे अगर बात की जाए तो आपको फोटो एंड सिग्नेचर देना पड़ेगा, ठीक है। अदर डिटेल यहाँ है। उसके बाद आप जब यहाँ आएंगे तो आप देख सकते हैं बताया गया है कि जो शुल्क जो फीस दिया गया है भरने के लिए वो आप credit card, debit card, internet banking, SBI, e challan के माध्यम से आप क्या कर सकते हैं, इसका जो फीस है वो आप भर सकते हैं, ठीक है। जो इसका फीस रखा जाएगा आप देख सकते हैं। अगर फीस की बात की जाए तो यहाँ पे ये रखा गया। अब अगर हम आगे बढ़ते हैं ऑनलाइन आवेदन फीस शुल्क फीस विवरण, ठीक है। जब हम आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे मेन देखना है कि इसमें और क्या क्या है जो एकदम जरूरी है, ठीक है। चलिए, बताया गया है कि पत्रकार पिता का नाम है परिवर्तन की गलती, अच्छा ये सब तो सुधारने का है। अब यहाँ पे आ जाता है सबसे बढ़िया बात कि कितना वेतन है। सबसे ज़्यादा तो इसमें वेतन पेमेंट काफ़ी अच्छा है, ठीक है, इसीलिए जो लोग सी I T S किए हुए हैं वो इसको ज़रूर भरेंगे। लेकिन हाँ भाई, पेट जो यहाँ पे कंपलसरी किया गया, अगर ये हटेगा तब, नहीं तो बहुत सारे लोग इसको भर ही नहीं पाएंगे। अब यहाँ पे आते हैं, अगर पेमेंट की बात की जाए तो देख सकते हैं लेवल सिक्स पेमेंट आपकी मिलने वाली है। स्टार्टिंग पैंतीस हज़ार चार सौ रुपया और लास्ट आपको एक लाख बारह हज़ार चार सौ रुपया मिलेगा, ठीक है। जनरल सीट टोटल दस सौ बयालीस है, यहाँ पे अलग अलग दिया गया है, ठीक है। अगर बात की जाए ई डब्ल्यू एस का तो दो सौ ग्यारह पोस्ट, टोटल पोस्ट की बात की जाए तो पच्चीस सौ चार है, ठीक है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे जब बढ़ेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ सीटें हैं जो यहाँ से भी दिखाया गया है, ठीक है। ये सीटें दिखाया गया है, ये पद रहेंगे महिला के लिए इतना रहेंगे, उसमें कुछ बताया गया है कि कौन के लिए रहेंगे, किन के लिए ये रहेंगे, ये भी बताया गया है। चलिए अब यहाँ पे बात करते हैं मेन रूप से कि अगर इसकी देखो कहीं ना कहीं एज है, एज की बात की जाए सबसे ये पॉइंट भी आपका ज़रूरी है। अगर एज की बात की जाए कितने एज वाले इसको भर सकते हैं, तो जिनका 21 साल हो गया है, पहली जुलाई 21 साल जिनका हो गया है, 21 से 40 साल तक इसको भर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जब आप आगे बढ़ेंगे तो यहाँ से आप देखेंगे सीटें दिखाया गया है कि कहाँ कितना सीट है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए। यहाँ पे जो है सीट के बारे में बताया गया है, आप देख सकते हैं कि अलग-अलग जो है सीटें को जारी कर दिए गए हैं कि कहाँ कितनी सीटें हैं, ठीक है। थोड़ा सा इसको यहाँ पे अगर लाना चाहेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कुल रिक्तियाँ दिया हुआ है, ट्रेड दिया हुआ है। फीटर की बात की जाए एक सौ छियालीस अलग-अलग हैं रिक्तियाँ, यहाँ पे देख सकते हैं। सबकी अलग-अलग जो देखना अपना चाहेंगे यहाँ पे वीडियो के रोक के देख लेंगे। मशीनिस्ट की बात की जाए पैंसठ, लेकिन यहाँ से मेन आपको यहाँ से चेक करना है कि कहाँ है कितना है, ठीक है। आप यहाँ आइए, यहाँ मेन रूप से जो है जब यहाँ आप आएँगे इस लिस्ट में, यहाँ से आप देख सकते हैं अगर फीटर की बात की जाए तो कुल स्वीकृत जो कुल सीटें हैं वो कितना है, फोर सेवन नाइन है, ठीक है। चलिए अच्छा, इसको भरने के लिए क्या चाहिए, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ से आप देख सकते हैं जो अनिवार्य दिया गया है डी डीजीटी के अधीन किसी पाठ्यभेद के राष्ट्रीय शिल्प अनुदेशक प्रमाण पत्र यानी जो सी I T S किए हुए हैं, यहाँ पे देख सकते हैं जो सी I T S किए हुए हैं उनका सी I T S इसमें कंपलसरी है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और आप देख सकते हैं कि अगर आपका फीटर ट्रेड है, जो भी ट्रेड है, अगर आपका फीटर ट्रेड है तो आपको क्या-क्या ज़रूरी है, आईटीआई रहना है, तीन साल का अनुभव रहना है। अगर आप आईटीआई हैं तो तीन साल का अनुभव के साथ एनटीसी, एनएससी यानी अप्रेंटिस एक होता है ना अप्रेंटिस, एनटीसी, आईटीआई प्लस तीन साल का अनुभव, यहाँ पे आप देख सकते हैं इन्होंने लिखा है तीन साल का अनुभव चाहिए और सीआईटीएस चाहिए। सीआईटीएस में उन्होंने लिखा है एकदम अनिवार्य है, ठीक है। और अगर आप मान लीजिए इंजीनियरिंग है, बीटेक किए हुए हैं, तब उनको एक साल का चाहिए, ठीक है। अगर आप डिप्लोमा किए हुए हैं तो उनको कितना चाहिए, दो साल का चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सी I T S compulsory है, ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे ये जो लिखा है एन सी आई सी, इसका मतलब है सी I T S जो है कंपलसरी है, ठीक है। चलिए कुल सीटें की बात की जाए तो कितना आ गया, चार सौ उनासी, फीटर का, बिल्डर का चार सौ इकतालीस, सीट बहुत अच्छा है, ठीक है, इसलिए आप सब जो है ध्यान से भरेंगे। टर्नर की बात की जाए तीन सौ तेरह है, लेकिन अनुभव की बात की जाए तो सभी ट्रेड के लिए सेम है। मैशनिस्ट की दो सौ पाँच है, उसके बाद मैशनिस्ट ग्राइंडर का उन्नीस है, ठीक है। मैकेनिकल मशीन टूल्स मेंटेनेंस का दो है, फाउंड्री मैन का पंद्रह है, ठीक है। तो अलग अलग दिया, दिया गया है, वो आप देखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे बातें की जाए, देख सकते हैं मैकेनिकल मोटर व्हील्स का, मैके, मैकेनिकल ट्रेड का, तो अपना अपना ट्रेड है आप यहाँ से देख सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम बात करते हैं फैशन डिजाइन का, आ, देख सकते हैं रेफ्रिजरेटर एंड कंडीशन आरईसी का बात की जाए तो ये इतना है, और इंजीनियरिंग ड्राइंग का वर्कशॉप कैलकुलेशन का इतना है, ठीक है। इसमें भी बताया गया सभी में सी I T S compulsory रहेंगे। इलेक्ट्रीशियन की बात की जाए तो बहुत ज़्यादा पोस्ट है, छः सौ नौ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, वायरमैन, उसके बाद यहाँ से देखिए सब ट्रेडें हैं, अपना वीडियो देख के या तो लोड करके। कॉस्मेटोलॉजी की बात की जाए तो आप देख सकते हैं कॉस्मेटोलॉजी का टोटल तीन सौ बत्तीस है, ठीक है। अगर बात की जाए इसका तो यहाँ पे इन्होंने बताया है इसके लिए क्या-क्या चाहिए, तो इनके लिए जो मान्यता प्राप्त ये चाहिए, दो वर्ष के अनुभव के साथ चाहिए। उसके बाद बताया गया हम तीन वर्ष के अगर आप आईटीआई हैं तो तीन वर्ष का चाहिए, ठीक है। तीन वर्ष के अनुभव के साथ hair and skin care, metrology, cosmetology व्यवसाय के राष्ट्रीय व्यवसाय परीक्षा प्रमाण पत्र के साथ उसको उत्तीर्ण होना चाहिए और तीन साल का एक्सपीरियंस भी चाहिए, ठीक है। चलिए सभी में लागू रहेंगे। अब हम आगे बढ़ते हैं, जब आगे बढ़ेंगे, हाँ देखो इसमें भी अनिवार्य बताया है कॉस्मेटोलॉजी ट्रेड वाले में भी जो है सी I T S compulsory रहेंगे, मतलब सभी ट्रेडे में सी I T S compulsory रहेंगे। स्विंग टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो एक सौ इकतालीस है, ठीक है। ड्रेस मेकिंग की बात की जाए तो दो सौ बारह है।
आगे बढ़ेंगे, सरफेस आगे बढ़ते हैं। जब हम फैशन डिजाइन टेक्नोलॉजी की बात की जाए तो फैशन डिजाइन टेक्नोलॉजी ट्रेड में दो सौ बहत्तर है, ठीक है, दो सौ बहत्तर है। इसको क्या चाहिए, इसमें आप देख सकते हैं अगर आप आईटीआई हैं तो तीन आईटीआई प्लस तीन साल का आपको पास एक्सपीरियंस चाहिए फैशन डिजाइन टेक्नोलॉजी से, ठीक है। और उसके बाद जो है आपको सी I T S इसमें भी अनिवार्य रहेगा, ठीक है, कंपलसरी रहेगा, ठीक है। तो सभी अपना अपना ट्रेड देख सकते हैं, सबका ट्रेड यहाँ दिया हुआ है, ठीक है। चलिए तो आप लोग जो है देखिए क्या होती है भर्तियाँ, ये मामला जो है आगे बढ़ेगा क्योंकि पेट यहाँ पे कंपलसरी किया गया है, ठीक है। पेट क्या है इसके बारे में हम डिटेल वीडियो बना देंगे कि क्या है, क्योंकि कुछ लोग को तो पता ही नहीं कि क्या है। सी I T S से संबंधित जानकारी के लिए आप वीडियो से जुड़े रहें। Thank you.